तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Extension Board Repair करने वाले हैं। आप किसी भी Extension Board को आसानी से Repair कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर जो Extension Board है इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है, इसमें चेक करना है कि किस वजह से ये वर्क नहीं कर रहा है। इसे चेक करने के लिए मैंने एक और Extension Board ले लिया है। तो चलिए इसके तार को लगा देते हैं। इसका जो थ्री पिन प्लग था वो चोरी हो चुका है, तो कोई दिक्कत नहीं है। इसकी वायर को मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब इसे चेक करने के लिए मैंने एक होल्डर बल्ब ले लिया है। अगर आप यहाँ पर टेस्टर से चेक करते हैं, टेस्टर से फेस का पता चल जाता है बट न्यूट्रल का पता नहीं चलता, इसीलिए मैंने यहाँ पर होल्डर बल्ब लिया है। तो देखिए यहाँ पर ये वर्क नहीं कर रहा है। जैसे मैं इस स्विच को प्रेस कर रहा हूँ तभी हमारा वर्क कर रहा है। इसका मतलब इसके स्विच में प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से ये हमारा Extension Board काम नहीं कर रहा है। तो चलिए इसकी वायर को निकाल देते हैं। अब हमें इसे खोल के चेक करना है इसके स्विच में प्रॉब्लम है या फिर इसकी वायर लूज़ है। ज़्यादातर जो Extension Board होते हैं उसमें फ्यूज़ ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा Extension Board काम नहीं करता है। तो हमें सबसे पहले फ्यूज़ को चेक करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने दूसरा Extension Board ले लिया है, क्योंकि पहले वाले Extension Board में फ्यूज़ नहीं लगा था। तो देखिए यहाँ पर जो फ्यूज़ है इसमें एक वायर होती है। Extension Board में लोड ज़्यादा देने की वजह से क्या होता है, जो इसकी फ्यूज़ की जो वायर होती है वो बीच में से ब्रेक हो जाती है, जिसकी वजह से सप्लाई आगे पास नहीं होती है। अगर आपके Extension Board का जो फ्यूज़ है वो ख़राब हो चुका है तो आप इसे चेंज करके अपने Extension Board को Repair कर सकते हैं। तो चलिए हम पहले वाले Extension Board पर चलते हैं। इस वाले Extension Board में फ्यूज़ नहीं है, इसीलिए मैंने एग्जांपल के लिए दूसरा Extension Board लिया था। तो देखिए मैंने इसके स्क्रू को खोल दिया है। तो यहाँ पर कनेक्शन देखते हैं। यहाँ पर जो वायर कनेक्ट हो रखी है इसके अंदर, ये जो रेड वाली वायर है ये यहाँ पर जो इस टाइप का स्विच लगा हुआ है उसके नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट हो रखी है। इसी के साथ में स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से जो वायर कनेक्ट हो रखी है वो सॉकेट के इस पॉइंट पे कनेक्ट हो रखी है, जो कि एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, जिससे क्या होगा सॉकेट के एक एक पॉइंट पे एक सप्लाई पहुँच जाएगी। और यहाँ पर जो दूसरी ब्लैक वाली वायर है वो यहाँ पर सॉकेट के दूसरे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट हो रखी है, जो कि एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हो रखे हैं। इससे क्या होगा, जो सप्लाई है सॉकेट के दूसरे टर्मिनल पे पहुंच जाएगी। और जो तीसरी वाली वायर है यहाँ पर अर्थिंग की है, जो कि सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट होती है। ज़्यादातर जो Extension Board होते हैं उसमें क्या होता है, जो सॉकेट कनेक्ट होते हैं वो वायर से होते हैं। यहाँ पर क्या है, इस पत्ती से एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड कर रखा है, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी के नीचे एक इंडिकेटर लगा हुआ है जिसकी एक वायर यहाँ पर इस ब्लैक वाली वायर से कनेक्ट हो रखी है और जो दूसरी वाली वायर है यहाँ पर इस रेड वाली वायर से कनेक्ट हो रखी है। स्विच के ऊपर टर्मिनल कनेक्ट है। जैसे स्विच ऑन करते हैं इंडिकेटर जल जाता है। इस Extension Board में जो स्विच है वो ख़राब हो रखा है, तो हमें क्या करना है, इसे या तो चेंज कर सकते हैं या डायरेक्ट कर सकते हैं। इसे डायरेक्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक वायर का टुकड़ा ले लिया है, जिसे हम इन दोनों टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे, जिससे क्या होगा, जो स्विच होगा वो डायरेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस वायर को छील लिया है। अब इस वायर को हम इस स्विच के दोनों टर्मिनल पर कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर जो स्विच का ऊपर टर्मिनल है, एक वायर मैंने ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर दिया है। अब जो इसका दूसरा सिरा है उसे हम नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देते हैं, जिससे कि हमारा जो Extension Board है वो डायरेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो स्विच लगा हुआ है उसमें सोल्डरिंग हो रखी है, इसी वजह से मैंने यहाँ पर इसे वायर से लूप कर रखा है। तो यहाँ मैंने वायर की सहायता से दोनों को एक साथ कनेक्ट कर दिया, जिससे कि हमारा ये Extension Board डायरेक्ट हो चुका है। आ, किसी किसी स्विच में क्या होता है, स्क्रू टाइप का लगा होता है और इसमें क्या करना है, हमें नीचे वाले टर्मिनल के वायर को ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर दें, जिससे कि जो हमारा Extension Board है डायरेक्ट हो जाएगा। तो चलिए इसे हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसकी सप्लाई कनेक्ट कर दी है। तो यहाँ पर बल्ब और होल्डर ले लिया है। अब एक वायर इस नीचे वाले वायर पर रेड वाले पे और एक ब्लैक वाले पे लगाया। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब जल रहा है, इसका मतलब हमारा Extension Board काम करने लगा है। अब इसको पैक कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके स्क्रू को लगा दिया है। अब इसके सारे सॉकेट को एक बार चेक कर लेंगे। तो इसकी मेन सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सप्लाई इसकी इसकी जो वायर है कनेक्ट कर दी है। वायर कनेक्ट करते ही यहाँ पर जो स्विच है उसमें इंडिकेटर लगा वो जलने लगा है। तो हम बल्ब को चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा जो बल्ब जलने लगा है और यहाँ पर हमारा जो स्विच है वो डायरेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए सॉकेट के हर टर्मिनल पे हम लगा रहे हैं तो हमारा जो बल्ब है वो जल रहा है, इसका मतलब हमारा Extension Board Repair हो चुका है। अगर आपको कनेक्शन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को Like कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।